भागदौड़ भरी लाइफस्टाइल ने हर किसी को तोड़कर रख दिया है। जल्दबाजी में उनका खान पान भी बिगड़ रहा है। इससे लोगों को पेट से रिलेटेड कई प्रॉब्लम्स हो रही है। इनमें से एक है एसिडिटी। इसको आम लैंग्वेज में gas या कब्ज़ की भी प्रॉब्लम कहा जाता है। इस तरह की परेशानियां तब होती है जब देर तक बैठकर काम करना, ज़्यादा तीखा खाना खाना, खट्टा और मसालेदार खाना खाना, देर रात तक जागते रहना हो सकता है। कई बार हम स्वाद स्वाद में तीखा या मसालेदार चीज़ें ज़्यादा खा लेते हैं। इससे कुछ वक्त बाद ज़रूरत से ज़्यादा पेट फूलना, इस वजह से नाभि के ऊपरी हिस्से में एसिड बनने लगता है, जिससे वहाँ जलन पैदा होने लगती है। धीरे धीरे ये एसिड गले तक आ जाता है, जिससे खट्टी डकारें आने शुरू हो जाती है। यदि आपको भी इस तरह की परेशानियां हैं तो कुछ घरेलू उपाय आपके काम आ सकती है। आइए जानते हैं क्या है वो उपाय और कैसे करते हैं बीमारी पर असर। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मैं हूं डॉक्टर पठान और मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं उन आठ घरेलू उपायों के बारे में जिनकी मदद से आप अपनी एसिडिटी कम कर सकते हैं। पहला है गुनगुना पानी से दिन की शुरुआत करें। गुनगुना पानी पीकर दिन की शुरुआत करने से एसिडिटी से काफ़ी आराम मिलेगा। कोशिश करें कि गुनगुने पानी में थोड़ी सी पीसी काली मिर्च और आधा नींबू निचोड़कर रोज़ाना पी लिया करें। ऐसा करने से gas की प्रॉब्लम दूर होगी ही, साथ ही बढ़ता वजन भी कंट्रोल होगा। दूसरा है सौंफ का पानी पिए। खाना खाने के कुछ देर बाद सौंफ खाने से एसिडिटी में राहत मिलती है। सौंफ को सीधे चबाकर या इसकी चाय बनाकर पी सकते हैं। सौंफ पेट में ठंडक पैदा करके एसिडिटी को कम करता है। तीसरा है जीरे का पानी पिए। जीरे में स्वास्थ्य को फ़ायदा पहुंचाने वाले कई गुण होते हैं। ये एसिड रिफ्लक्स और gas में काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। जीरे में नेचुरल तेल होता है जो लार ग्रंथियों यानी कि सलाइवरी ग्लैंड्स को स्टिमुलेट करके डाइजेशन को बढ़ाते हैं। इसके लिए एक चम्मच जीरे को दस से पंद्रह मिनट के लिए दो कप पानी में उबालें। जब जीरा पानी में घुल जाए तो पानी को ठंडा कर लें। इस पानी को छान कर दिन में तीन बार खाना खाने के बाद पी लें। इससे gas की शिकायत से राहत मिलेगी।
चार है दही का इस्तेमाल करें। दही को खाने से एसिडिटी के लिए इमरजेंसी की तरह काम करता है। यह पेट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद का सौदा है। दही में प्रोटीन, कैल्शियम, राइबोफ्लेविन और विटामिन बी सिक्स पाए जाते हैं, जो कि बॉडी के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। इसमें मौजूद बैक्टीरिया भी आपके शरीर के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। दही का इस्तेमाल करना पेट के साथ साथ बालों और स्किन के लिए भी बेहतर माना जाता है। पाँच है अजवाइन का पानी पिए। अजवाइन का पानी एसिडिटी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये डाइजेशन को मजबूत करता है और इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। इसके लिए इसका रोज़ाना इस्तेमाल करें। इसके लिए एक गिलास पानी में अजवाइन डाल ले। इसके बाद इसको ठीक से पका ले। इसके बाद पानी को ठंडा कर ले। इसके रेगुलर इस्तेमाल से एसिडिटी में काफ़ी राहत मिलती है। छः है नींबू पानी का इस्तेमाल करें। नींबू पानी बॉडी के इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये एसिडिटी होने पर पेट को बहुत आराम दिलाता है। नींबू में विटामिन सी और एस्कॉर्बिक एसिड होता है, जिससे पेट ठीक रहता है। साथ ही पेट को तमाम इन्फेक्शन से भी बचाता है। साथ है अदरक को इस्तेमाल करें। अदरक एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल से भरपूर होती है, इसलिए इसका रोज़ाना इस्तेमाल से पेट के जलन से राहत दिला सकती है। अदरक पेट के एसिड के इसोफेगस में वापस आने के चांसेस को कम कर सकता है। अदरक सूजन को भी कम कर सकता है। आठ है एसिडिटी के लिए केला फ़ायदेमंद होता है। केला पेट के लिए कई तरह के से फ़ायदेमंद होता है। इसका सेवन करने से जलन, gas, एसिडिटी में राहत दिलाता है। इसके लिए केला को चीनी के साथ मिलाकर खाना बेहतरीन ऑप्शन है। केला खाना मुंह और पेट दोनों ही जगह के अल्सर से छुटकारा दिलाने में काफ़ी मददगार है। अगर आपको भी एसिडिटी की शिकायत है तो आप रोज़ाना इन बताए हुए टिप्स को आजमा कर अपनी एसिडिटी को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।